से गाईज इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपका civil score generate ही नहीं हुआ है या आपका किसी वज़े से civil score काफी डाउन हो गया है जैसे आपने credit card पेमेंट नहीं किया या किसी loan का payment आपने नहीं किया तो आपका civil score काफी डाउन हो जाता है उस Civil Score को Increase करने के लिए आपको FD के अगेंज्स एक Kredit Card लेना पड़ता है तभी आपका Civil Score Increase होता है तो मैं आपको अगर बता दूँ आपके पास कोई भी Kredit Card नहीं है तो आपको FD के अगेंज्स Kredit Card लेना पड़ेगा तभी आपका civil score increase होगा और इस time में जो सबसे सस्ता और सबसे अच्छा चलना है वो है one card का 2000 रुपए की FD पे आपको credit card दे दिया जाएगा इसके लिए आप eligible तभी हो जबाब 18 साल से ज्यादा हो इसके लावा आपको कोई documents की जरूरत नहीं है और इसमें दो type के card आते हैं एक plastic card होता है और एक metal card होता है तो metal card के लिए आपको deposit FD 50,000 रुपए कराना पड़ेगा तब आपको metal card मिलेगा और अगर आप 2000 रुपए की FD कराते हो तो आपको plastic card मिलेगा दोनों card के feature same है जितना उसमें revert point मिलेंगे उतना ही plastic वाले में भी मिलेंगे तो मैं आपको बता दूँ कि इस वीडियो में मैं आपको life proof दिखाऊंगा कि 2000 वाली FD कैसे करते हैं और क्या-क्या उसमें documents लगता है क्या नहीं लगता आप life proof देख लेना और कुछ चीजे मैं बता दूँ कि जैसे ही आप FD कराते हो तो यह एक साल की इसकी maturity होती है जिसमें आपको 6.5% का interest rate मिलता है और अगर आप एक साल से पहले FD को अपनी break करते हो और one card app के जरिये से अपनी FD को तोड़ सकते हो जैसे ही आप FD क्लोज करोगे आपका credit card क्लोज हो जाएगा और अगर आप एक साल के अंदर इसे क्लोज करते हो तो 2000 वाली FD पे आपको 300 रुपए प्लस GST का charges लगेगा यह आप याद रखिएगा और इस card का कोई भी charges नहीं है ना annual fee है ना joining fee है तो इस card को आप लेके अपना civil score increase कर सकते हैं और जब आपका civil score अच्छा खासा हो जाए कि आपको unsecured credit card आसानी से मिल जाए तब आप इस अपनी FD को close कर देना जब तक के लिए आप ये card को use करो तो चलिए चलते हैं हम लोग mobile की screen पर और देखते हैं कि कैसे हमें 2000 रुपए की FD कैसे करानी है और अपना credit card कैसे लेना है चलिए चलते हैं mobile की screen पर description में link दिया वहाँ click करेंगे तो आप play store पर आ जाएंगे और one card को आपको install कर लेना है तो हम लोग install कर लेते हैं इसको फिर आगे का process हम लोग देखेंगे तो यह हमारा install हो चुका है और इसको open करेंगे तो यह open हो रहा है और open होने के बाद यह देखे इट से metal बट हम लोग को metal नहीं हम 2000 वाला ही करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना mobile number डालना है तो mobile number डालके get OTP पर क्लिक कर देना है तो यहाँ पर अपना OTP verify करेंगे फिर उसके बाद email ID से हम लोग confirm करेंगे तो एक email ID हम लोग choose कर लेते हैं और हमने email ID choose कर लिया है verify हो रही है email ID अब यहाँ पर हम लोग अपना pen card का number डालेंगे तो चलिए हम लोग फटा फट pen card का number डालते हैं यहाँ पर और number डालने के बाद हम लोग nest पर क्लिक कर देंगे और फिर यहाँ पर देखिए आपको pin बनाने को बुर ले आपका pin तो हम लोग इसको pin create कर लेते हैं जब हम लोग अप open करेंगे तो pin शेक्र होना चाहिए और confirm पर क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद थोड़ा सा wait करेंगे फिर यह देखिए please note यानि आपके account में इतना पहले सुना चाहिए कि आपका 2000 FD हो जाए तो हम लोग okay कर देंगे और यहाँ पर आपको अपने bank का number डालना है account number दो बार आपका re-enter account number और IFSP code डालना है तो यह तीनों चीज़ हम लोग डाल कर और नीचे continue पर क्लिक कर देंगे और यह देखिए एक रुपए आपके account में transaction यह लोग करेंगे तो हम लोग continue पर क्लिक करेंगे आपके account में एक रुपए यह देखिए हमारे account में एक रुपए आ चुका है तो थोड़ा सा wait करते हैं फिर यहाँ पर आपको आपका आधार card डालना होगा उसे verify करके और password create करना पड़ेगा तो हम लोग start पे click करके अपना आधार card का number डालते हैं तो चलिए हम लोग करते हैं start पे click तो यहाँ पर हम लोग अपना आधार card का number और यह जो capture code है इसको हम लोग fill up करेंगे और हम लोग fill up करने के बाद नीचे देखिए box है उसे box पे हमको tick करना है तो code fill up करने के बाद हम लोग box पे tick करेंगे और नीचे get OTP पे click कर देंगे तो हमारा आधार पे एक mobile number जो link के उस पे OTP आएगा ये OTP आ चुका है तो हम लोग OTP को यहाँ पे डाल कर verify कर लेंगे आधार को तो हम लोग डाल के और यहाँ देखिए नीचे create password है तो यहाँ पे हम अपना password create करेंगे जो आपको password बनाना है और next कर देंगे तो थोड़ा सा wait करेंगे आधार OTP verified हो चुका है आपका और थोड़ा सा wait करना पड़ेगा processing your application अब इसको close करके फिर से one card app को खोलना पड़ेगा तो हम लोग चलिए इसे close कर देते हैं और फिर से one card app open करते हैं तो one card app open करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ आगे क्या दिखाएगा भी यह थोड़ा सा wait करते हैं तो यह देखिए दिखा रहा है 2000 रुपए हमको यह जो हमने अकाउंट नमबर डाला था वो है और पे यूपी आई एक चीज़ याद रखिए जिस एकाउंट से आपका पैसा कटेगा उसी एकाउंट में जब आप एफडी ब्रेक करोगे तो उसी एका पैमेंट करेंगे 2000 रुपए का तो थोड़ा सा wait करते हैं और यह देखिए बहुत सारे option आ जाएंगे हमको यह हमारा mobile नमबर है email ID है नीचे 2000 रुपए दिया गया है तो pay using UPI जहां पे नीचे लिखा है वहां पे हम लोग क्लिक करेंगे और इसका payment करेंगे तो यहां पे हम ल जारिये से हम लोग 2000 रुपए इसका payment करते हैं थोड़ा सा wait करेंगे payment हो जाएगा तो थोड़ा सा हम लोग wait करते हैं और यह देखिए payment हमारा successful हो चुका है और done पे click कर देंगे थोड़ा सा wait करेंगे और यह देखिए your payment was successful तो हमारा payment complete हो चुका है अब यहां पे आपको nominee अगर बनाना है तो आप बना सकते हो वरनना लेटर कर सकते हो तो हम फट़फट nominee बना देते हैं और add nominee पे click करके आगे ब और wait करना है यह देखिए आपको confirm current address आपको select करना है जहां पर आपका यह credit card आ जाए तो हमारा यह काफी address है तो हम जो मेरा address है जहां भी मैं रह रहा हूं उसको select करेंगे और थोड़ा सा scroll down करेंगे तो नीचे option आपको दो दिया रहेगा अगर आपका यही permanent address है तो आप first वा हाले पर रिक्लिक करके और कंफरं पे-कलिक कर देंगे तो चै staring हम लोगं पर क्लिक कर देते हैं करेंगे थोड़ा सा वेट करेंगे बटा संडे है तो आज ये तो होगा नहीं ये देखिए कंफर्मेशन पेंडिंग दिखाएगा क्योंकि ये वन टू वरकिंग डेज दिखा रहा है बटा संडे है तो कल ये हमारा एक्टिव हो जाएगा क्रेडिट कार्ड तो इस तरीके से कि आप अपना वन कार्ड में रेजिट्रेशन कर सकते हैं मोबाइल पर